नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ एक छोटा सा स्टॉक के बारे में, छोटा मतलब एक SMLLCAP टाइप कंपनी के बारे में, जो माइक्रो कैप था उससे बढ़कर अभी SMLLCAP कंपनी में पहुँच गया है। तो इस कंपनी के बारे में बात करूँगा क्योंकि इस कंपनी का business मॉडल मुझे फ्यूचर में एक पोटेंशियल दिखते हैं, तो इसीलिए इस कंपनी के बारे में बात करूँगा। और कंपनी जिस तरीके से परफॉर्मेंस करके आ रहा है, मतलब कुछ क्वार्टर से और कुछ सालों से इसका कंपैरिजन टू इसका बैलेंस शीट और इसका फाइनेंशियल रिपोर्ट आपको दिखाऊं तो बहुत शानदार इसका फाइनेंशियल रिपोर्ट है। बहुत अच्छा खासा कंपनी काम करके आए हैं और फ्यूचर में भी काम करने वाले हैं। तो आपको इस टाइप स्टॉक में निवेश करना है तो पहले आप इसके ऊपर जानकारी ले लीजिए, उसके बाद आपको लगे इस स्टॉक में निवेश करना चाहिए तो आप निवेश कर सकते हैं। तो पहले आप सारी जानकारी ले लीजिए, उसके बाद इस कंपनी के बारे में आप डिसीजन लेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले यही कहूँगा, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको daily basis stock market information चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो देखते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहले मैं कंपनी के नाम आपको दिखा दूँ। कंपनी का जो नाम है वो है बैकलोर ब्लैक रोज। ब्लैक रोज जो कंपनी है, ये कंपनी का business मॉडल मुझे बहुत अच्छा लगा। कंपनी जिस फील्ड में काम करते हैं, मतलब जिस फील्ड में काम कर रहे हैं, उस फील्ड फ्यूचर के लिए एक स्टेबल हो सकते हैं, क्योंकि कंपनी का जो business मॉडल है उसमें से सबसे ज़्यादा business करते हैं कंपनी केमिकल सेक्टर के ऊपर, उसके बाद टेक्सटाइल कंपनी के ऊपर, मतलब टेक्सटाइल सेक्टर के ऊपर। तो कंपनी का business मॉडल पहले आपको समझ समझा दूँ, तो उसके बाद सारी जानकारी आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं स्कैनर के dot scanner dot com site के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखा देता हूँ। पहले आपको कंपनी का डेटा दिखा दूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं company about Black Rose Industries Limited company का नाम है। तो इसका बारे में कुछ डेटा आपको दे देता हूँ। तो Black Rose Industries is primarily engaged in manufacturing and distribution of chemical. तो कंपनी का जो business है वो मैन्युफैक्चरिंग भी करते हैं और डिस्ट्रीब्यूशन भी करते हैं, मतलब सेल्स भी करते हैं और बनाते भी, भी है। तो केमिकल के ऊपर ज़्यादातर business कंपनी के है। साथ ही साथ the company is also engage in the business of textile manufacturing. देखिए टेक्सटाइल के ऊपर भी मैन्युफैक्चरिंग भी कंपनी करते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे देखिए activity in Maharashtra and wind power generation. आप जानते हैं फ्यूचर में जितने सारे ग्रीन एनर्जी, क्लीन एनर्जी के ऊपर काम करेंगे तो क्लीन एनर्जी जो है वो है विंड पावर। तो विंड पावर के ऊपर फ्यूचर में कंपनी जिस जो जो कंपनी काम कर रहे हैं वो फ्यूचर में एक पोटेंशियल जरूर उसको मिलेगा, क्योंकि ग्रीन एनर्जी, सोलर एनर्जी और क्लीन एनर्जी के ऊपर ज़्यादातर काम होंगे। तो इस कंपनी भी देखिए विंड एनर्जी के ऊपर कंपनी ज़्यादातर काम करते हैं।
तो यहाँ पे अभी तो राजस्थान और गुजरात इस दोनों स्टेट में कंपनी काम कर रहे हैं, फ्यूचर में और भी एक्सटेंड कर सकते हैं। तो इसीलिए इस कंपनी का business मॉडल मुझे बहुत अच्छा लगा, कंपनी का परफॉर्मेंस भी मुझे अच्छा खासा और ज़बरदस्त लगा। तो इसीलिए इस कंपनी के बारे में आपको यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ। तो कंपनी के डिटेल्स दिखाने से पहले मैं कंपनी का क्वार्टर टू का जो रिजल्ट आया उसके बारे में एक बार आपको दिखा दूँ, तभी आपको क्लियर हो जाएगा कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस कर रहा है। तो यहाँ पे मैं क्वार्टर टू का रिजल्ट दिखा दूँ तो उससे पहले एक चीज़ आपको बता दूँ, कंपनी अभी वन थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन मान के चलिए कंपनी अभी स्मॉल कैप टाइप कंपनी है, तो इस टाइप कंपनी में आ, बहुत वोलाटिलिटी आपको देखने को हमेशा मिलता है। तो इसका जो रिजल्ट है उसके रिजल्ट के बारे में बात करूँ तो ऑब्वियसली ये लैक्स में दिया गया है, तो फिगर आप देख लीजिए तभी आपको पता चलेगा। टोटल जो रेवेन्यू कंपनी जनरेट किया है टेन थाउजेंड टू हंड्रेड, पिछले क्वार्टर में था सिक्स थाउजेंड, मतलब पहले ही एक ज़बरदस्त जंप देखने को मिला। साथ ही साथ पिछले सालों में था सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, यहाँ पे भी आपको एक अच्छा सा खासा जंप देखने को मिला। तो पहले एक फाइव स्टार रेटिंग वाला एक परफॉर्मेंस यहाँ पे आपको देखने को मिला। उसके बाद बारी आते हैं एक्सपेंस की, कंपनी नाइन थाउजेंड यहाँ पे एक्सपेंस किया। उसके बाद पिछले क्वार्टर में फाइव थाउजेंड था, पिछले सालों में फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड था। तो यहाँ पे भी एक अच्छा खासा आपको एक्सपेंस भी अच्छा खासा देखने को मिला। जिस तरीके से कंपनी इनकम किया उस तरीके से एक्सपेंस भी यहाँ पे किया है। तो उसके बाद बारी आती है जितने सारे टैक्सेस है वो टैक्स को पे करने का। टैक्स पे करने के बाद कंपनी के हाथ में जो टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम आते हैं वो यहाँ पे देख सकते हैं नाइन हंड्रेड सेवन लैक्स का इनकम हुआ, करीबन करीबन मान के चलिए नाइन करोड़ का इनकम हुआ। और यहाँ पे देखिए सेवन करोड़ का टोटल इनकम हुआ पिछले क्वार्टर में, और पिछले सालों में था सिक्स करोड़। तो देखिए यहाँ पे भी अच्छा खासा जाम देखने को मिला, यहाँ पे भी अच्छा खासा जाम देखने को मिला। देखिए एक एक पिछले क्वार्टर से तुलना में देखा जाए दो करोड़ यहाँ पे ज़्यादा कंपनी ने प्रॉफिट किया। पिछले सालों से कंपैरिजन करूँ तो तीन करोड़ से भी ज़्यादा यहाँ पे प्रॉफिट किया। देखिए कोई भी कंपनी हर साल में ईयर ऑफ ईयर बेसिस में प्रॉफिट ग्रोथ कर रहा है, मतलब कंपनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस फ्यूचर में करने वाले हैं। तो देखिए आपको हमेशा अपडेट रहना चाहिए। अभी परफॉर्मेंस अच्छा हो रहा है इसका मतलब ये नहीं फ्यूचर में परफॉर्मेंस अच्छा रहेंगे। तो आपको क्वार्टर हर क्वार्टर की हर साल की डेटा हमेशा देख लेना चाहिए। तो कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर है मतलब ईपीएस है 1.77 है, पिछले क्वार्टर में 1.42 था, पिछले साल में 1.17 था। तो यहाँ पे भी एक अच्छा खासा अपटेन देखने को मिला। तो उसके बाद कंपनी के बारे में बात करूँ तो मैं पहले ही बता चुका हूँ, company small cap type company है। आ, अब actually company micro cap type company था, जब से इस कंपनी के ऊपर मैं स्टडी कर रहा हूँ तब से माइक्रो कैप कंपनी था, और इसका प्राइस रेंज तब से अब मैं आपको 60 प्राइस रेंज था तब से मैं इसको इसके ऊपर स्टडी करके रखा हूँ। और इस कंपनी का प्राइस रेंज अभी 200 चल रहा है। देखिए 60 से 200 वो तो आम बात हुई क्योंकि कोरोना के सिचुएशन के बाद कोई भी स्टॉक भागे है तो ये भी शायद उसी की तरह से भागे है। मगर मैं यही कहूँगा ये कंपनी बहुत पुराना टाइम से ही भाग रहा है। आपको मैं चार्ट पैटर्न दिखाऊंगा तो आपको पता चलेगा। सबसे ज़्यादा कंपनी का अच्छा चीज़ मुझे जो लगा वो है इसका return of equity and return of capital employed. इस रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड ज़बरदस्त है, फाइव स्टार रेटिंग वाला यहाँ पे परफॉर्मेंस कंपनी कर रहा है। कंपनी का पी रेशियो भी ठीक ठाक लेवल में है। कंपनी छोटा कंपनी होकर भी twenty point two two percent का डिविडेंड भी दे चुके हैं। तो कंपनी का फेस वैल्यू एक रुपया, मतलब कंपनी स्प्लिट कर चुके हैं। कंपनी का प्राइस रेंज बहुत हाई था, मतलब हाई था, उसके स्प्लिट स्प्लिट किया तो इसलिए अभी वन रुपीज़ का प्राइस रेंज यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो कंपनी के बारे में बात करूँ और भी तो कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। कंपनी का जो डेप्थ है वो रिड्यूस कर रहा है, साथ ही साथ quarter of quarter basis dividend भी अच्छा खासा देते हैं। सबसे ज़्यादा है इसका सी ए जी आर परसेंटेज, पाँच साल में सेवेंटी सेवन परसेंट का रिटर्न। देखिए छोटा कंपनी में रिटर्न अच्छा खासा मिलेगा तो इसके चलते हुए आप invest मत कर देना, उसके बाद स्टडी करना, उसके बाद लगे हाँ उसमें पोटेंशियल है तभी निवेश करना, ठीक है। तो रिटर्न ऑफ इक्विटी देखिए thirty four point nine six percent है और कंपनी का बुक वैल्यू के ऊपर बहुत बार टाइम ट्रेड हो रहा है। ये एक नेगेटिव वीक है। देखिए नेगेटिव वीक तो कोई भी कंपनी ऊपर रहेगा ही, तो एक नेगेटिव वीक और इतना पॉजिटिव वीक तो वो तो कोई बात नहीं, ठीक ठाक ठीक ठाक ही मुझे लग रहा है। कंपनी केमिकल सेक्टर से एक्चुअली ट्रेडिंग सेक्टर से बिलोंग करते हैं, तो जितने सारे ट्रेडिंग सेक्टर है उससे नंबर यहाँ पे एट नंबर पोजीशन में कंपनी बिलोंग करते हैं, क्योंकि कंपनी बहुत छोटा है, अभी वन थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन कंपनी के पास है। तो कंपनी का सिर्फ एक क्वार्टर का रिजल्ट देख के कुछ फ़ायदा नहीं, आपको हर क्वार्टर का रिजल्ट देखना चाहिए। यहाँ पे मैं क्वार्टर ऑफ क्वार्टर बेसिस का रिजल्ट आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए दिसंबर 2018 से अब 383 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, उसके बाद 400 सॉरी 400 नहीं माफ़ी चाहता हूँ 3 करोड़, उसके बाद फोर फोर पॉइंट एट फाइव करोड़, फिर से 4.85, उसके बाद 6 करोड़, 5 करोड़, 4 करोड़। कोरोना का सिचुएशन आया तब मात्र 2 करोड़, उसके बाद फिर देखिए टर्नओवर चेंज हो गया 6 करोड़, 9.95 करोड़, उसके बाद 9.17 करोड़, 2020-21 में 7.48 करोड़। तो ये देखिए हर साल हर क्वार्टर में यहाँ पे प्रॉफिट आपको ग्रोथ देखने को मिल रहा है। देखिए जिस तरीके से तरीके से कंपनी खुद का सेल्स भी बढ़ा रहा है, उस तरीके से कंपनी प्रॉफिट भी ग्रोथ कर रहा है। तो कंपनी के बारे में बात करूँ, कंपनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रहा है। यहाँ पे साल भर की बात करूँ, साल भर की देखिए जब 2018 में सॉरी 2010 में यहाँ पे 3 करोड़ था, अभी कंपनी धीरे धीरे ग्रोथ होके अभी 27 करोड़ 20 36 करोड़ तक पहुँच गया है। मतलब कंपनी का अप टेन परफॉर्मेंस यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। सबसे जो चीज़ मुझे अच्छा लगा, कंपनी का सेल्स ग्रोथ भी ठीक ठाक है, प्रॉफिट ग्रोथ तो ज़बरदस्त है, साथ ही साथ कंपनी का रिटर्न ऑफ इक्विटी और भी तेज मुझे लगा। और एक बात वो है सी ए जी आर परसेंटेज, कंपनी 10 सालों में आपको 41% रिटर्न दिया। इतना छोटा कंपनी होके इतना ज़बरदस्त रिटर्न आपको कोई भी दूसरा कोई कंपनी में नहीं मिलने वाला। तो यहाँ पे देखिए मिलेगा, बहुत सारे कंपनी से मिलेगा, मगर इतना छोटा कंपनी होकर इतना अच्छा खासा परफॉर्मेंस आपको ढूंढ के निकलना पड़ेगा वो स्टॉक। पाँच सालों में फिफ्टी सिक्स परसेंट, तीन सालों में फिफ्टी नाइन परसेंट, एक साल में सेवेंटी परसेंट। एक साल तो मैं छोड़ ही देता हूँ, मगर आप तीन साल देख लीजिए तब तो कोरोना नहीं था, पाँच साल देख लीजिए तब तो कोरोना नहीं था, और दस साल देख लीजिए तभी भी कोरोना नहीं था। कोरोना के सिचुएशन में जिस तरीके से मार्केट गिरा उस तरीके से कभी भी मार्केट नहीं गिरा था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो सिचुएशन है, ये सिचुएशन मान के चलिए करीबन आपको फोर्टी परसेंट से ज़्यादा यहाँ पे रिटर्न मिल रहा है। तो यही परफॉर्मेंस देख के आपको निवेश करने के लिए सोचना चाहिए। देखिए कंपनी का परफॉर्मेंस भी फाइव स्टार है, साथ ही साथ कंपनी का रिटर्न ऑफ इक्विटी भी और सी एच आर परसेंटेज भी ज़बरदस्त है। तो कंपनी का कर्जा भी देखिए, कंपनी का जो कर्जा मतलब बोरिंग है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का कर्जा भी 42 था, 40 35 था, अभी मात्र 18 करोड़ है। मतलब कंपनी का कर्जा भी धीरे-धीरे कम हो रहा है। कंपनी का जितने सारे होल्डिंग है, सबसे बड़ी बात है प्रोमोटर देखिए 75% यहाँ पे होल्ड करके रखा, एफ I S थोड़ा सा माल उठा के रखा पॉइंट जीरो सिक्स और डी पब्लिक यहाँ पे twenty four point nine four percent hold करके रखा। देखिए ज़्यादातर ट्रेड यहाँ पे पब्लिक कर रहा है, एफ I S थोड़ा सा क्वांटिटी उठा के रखा है, ज़्यादातर होल्डिंग प्रमोटर के पास है। देखिए कंपनी के बारे में एक बात मैं जरूर कहूँगा, कंपनी का चार्ट पैटर्न सबसे पहले आपको दिखा दूँ तो आज के दिन यहाँ पे देख सकते हैं करीबन करीबन टेन परसेंट से भी ज़्यादा यहाँ पे अपट्रेंड दिखा है, इतना तेजी देखने को मिला इस कंपनी में। तो आप मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ, देखिए आपको मैं आपको पहले कह, कह चुका हूँ कि कंपनी का जो परफॉर्मेंस है बहुत शानदार परफॉर्मेंस है। देखिए बहुत वोलाटिलिटी आपको देखने को मिलेगा, बहुत बार आपको यहाँ पे वोलाटिलिटी अप्स एंड डाउन बहुत बार देखने को मिलेगा, मगर कंपनी ऑब्वियसली हर टाइम में अप ट्रेंड मूवमेंट में है। तो इस टाइप कंपनी में आपको निवेश करने के लिए सोचना चाहिए। फिर भी मैं कहूँगा इस टाइप कंपनी में आप निवेश करना चाहते हैं तो आप थोड़ा क्वांटिटी निवेश करिए, थोड़ा अमाउंट निवेश करिए, क्योंकि कंपनी अभी स्मॉल कैप टाइप है, तो स्मॉल कैप टाइप कंपनी कभी भी वोलाटिलिटी हो सकते हैं। सबसे बड़ी बात कंपनी का इंस्टीट्यूशन कोई भी नहीं है, डीआईएस और एफआईएस जिस कंपनी में नहीं है उस कंपनी में पब्लिक सेक्टर में बहुत वोलाटिलिटी हो सकता है। पब्लिक कोई भी खराब सिचुएशन में ज़्यादातर माल बेचेंगे और माल खरीदारी करेंगे, तो बहुत वोलाटिलिटी आपको देखने को मिलेगा। तो आपको लॉन्ग टर्म के लिए सोचना चाहिए, इस कंपनी में लॉन्ग टर्म के लिए जरूर पोटेंशियल आपको जरूर मिल, मिल सकता है। कंपनी जिस फील्ड में काम करते हैं अच्छा खासा एक रिटर्न देने वाला कंपनी है। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। इस वीडियो को देख के आप स्टडी करिए, उसके बाद निवेश करने के लिए सोचिए, क्योंकि कंपनी अच्छा खासा मुझे दिखता है। तो आप भी इस कंपनी को स्टडी करके निवेश करने के लिए सोचिए। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। Bye bye.